एक पठान ने चिड़ियाघर बनाया और टिकट पचास रुपये रखी। कोई भी नहीं आया। फिर पठान ने पच्चीस रुपये रखी, फिर भी कोई नहीं आया। पठान ने फिर दस रुपये रखी, लेकिन फिर भी कोई नहीं आया। आखिर पठान ने एंट्री फ्री कर दी और चिड़ियाघर लोगों से भर गया। पठान ने शेर का पिंजरा खोल दिया और बाहर निकलने की टिकट दो सौ रुपये कर दी। अंकल, बेटा मैट्रिक के रिज़ल्ट का क्या बना? लड़का, अंकल चाय लेंगे? अंकल, अरे नहीं बेटा, रिज़ल्ट का क्या बना? लड़का, अंकल कॉफ़ी लेंगे? अंकल बोले, ये बताओ रिज़ल्ट का क्या बना? लड़का, अच्छा अंकल, उस दिन आप पिंकी आंटी के साथ कहाँ जा रहे थे? अंकल, अच्छा बेटा, चाय के साथ बिस्किट भी लाना। एक शख्स बहुत गरीब था। जब उसके पास खाने को कुछ ना रहा तो बीवी से कहने लगा, बच्चों को ननियाल भेज दो और तुम अपने मैके चली जाओ, मेरा अल्लाह मालिक है, मैं अपने ससुराल चला जाऊंगा। एक सरदार जी ने रास्ते में देखा कि एक शख्स गधे को खींच रहा है, मगर वो हिलने का नाम नहीं ले रहा। सरदार जी ने कहा, मैं कोशिश करूं? उस बंदे ने कहा, ठीक है। सरदार जी ने भी बड़ी कोशिश की, मगर गधा अपनी जगह से ना हिला। सरदार ने पूछा, ये गधा कितने का है? उस बंदे ने कहा, तीन हज़ार का। सरदार जी ने तीन हज़ार उस बंदे को दिए और गधे को ये कहते हुए गोली मार दी कि ज़ात का खोता है और अकड़ सरदार वाली। एक चरसी का रात तीन बजे बेटा पैदा हुआ। पैदा होते ही पैदा होते ही चरसी ने एक थप्पड़ मारा। बीवी ने गुस्से से कहा, बच्चों को कोई ऐसे मारता है? चरसी बोला, ये पहले ही रात तीन बजे घर आया है, जब जवान होगा तो किस वक्त घर आएगा। उस्ताद, तुम कल स्कूल क्यों नहीं आए? शागिर्द, आप ही ने तो कहा था कि बग़ैर सबक याद किए स्कूल ना आना। बीवी, जब मैं बात कर रही होती हूँ तो दरमियान में जमाइयाँ नहीं लिया करो। शौहर, मैं जमाइयाँ नहीं लेता, मैं तो बात करने की कोशिश करता हूँ।
वेटर, पचास रुपए टिप तो मेरी बेइज्जती है। सरदार, तो फिर कितनी टिप दूँ? वेटर, सौ रुपये तो दें। सरदार, नहीं यारा, हम तुम्हारा डबल बेइज्जती नहीं कर सकता। पुलिस, तुम्हें कल सुबह पाँच बजे फांसी दी जाएगी। सरदार, हा हा हा। पुलिस, क्यों हंस रहे हो? सरदार, मैं तो उठता ही सुबह नौ बजे हूँ। एक चीनी और एक पाकिस्तानी चांद पर गए। दोनों ने नीचे देखा तो चीनी बोला, वो देखो चाइना वॉल। पाकिस्तानी, वो चाइना वॉल नहीं है, ये पाकिस्तान है और आज बुध है, इसीलिए सीएनजी की लाइन लगी हुई है। माँ बच्चे से गुस्सा हो रही थी, उल्लू का पट्ठा, शैतान का बच्चा। शौहर बोला, क्यों सुबह सुबह अपने रिश्तेदारों को याद कर रही हो? एक सरदार रेल की पटरी पर सो गया। एक आदमी ने कहा, क्या कर रहे हो, ट्रेन आएगी तो मर जाओगे। सरदार, मेरे ऊपर से हवाई जहाज़ गुजर गया तो कुछ नहीं हुआ, ट्रेन क्या चीज़ है। एक शागिर्द ने दरिया में अपने उस्ताद को डूबते हुए देखा तो ये चिल्लाता हुआ मदरसे की तरफ भागा, कल छुट्टी है, कल छुट्टी है। खाविंद बैठे बैठे बीवी को गौर से देखकर सोच रहा था, अपनी ज़िंदगी की ये वाहिद इन्वेस्टमेंट है जो देखते ही देखते डबल हो रही है। बीवी सरदार शौहर से, कहाँ जा रहे हो? सरदार, शेर का शिकार करने जा रहा हूँ। बीवी, तो जाओ, मेरे पास क्यों खड़े हो? सरदार, कैसे जाऊँ, बाहर कुत्ता खड़ा है। बशीर चरस का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करता था और वो बशीर चरसी के नाम से जाना जाता था। एक दिन बशीर चरसी तबलीग करने वालों के हाथ लग गया। तबलीगी जमात वालों ने चरस छुड़वा कर उसे सही रास्ते पर लगा दिया। अब वो तबलीगी जमात के साथ जाया करता। अब जमात के साथ जहाँ भी जाता उसका तारुफ़ कराया जाता कि ये हमारे बशीर भाई हैं, ये बहुत बड़े चरसी थे, हमारे ज़ेर असर इन्होंने चरस पीना छोड़ दिया।
एक दिन हस्ब मामूल तबलीगी दोस्तों ने उसका तारुफ़ कराया कि बशीर भाई, इन पाकिस्तानियों को ज़रा बताओ कि किस तरह तुमने तबलीगी जमात से मुतासिर होकर अपनी चर्च छोड़ दी। बशीर भाई रोते हुए बोले, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने मेरा बहुत पर्दा रखा था, लेकिन अचानक मुझे ये तबलीगी भाई मिल गए। खुदा की कसम, इतना तो मैं चर्स पीते हुए बदनाम नहीं था जितना चर्च छोड़कर हो रहा हूँ। रिज़ल्ट का दिन था। लड़के ने दोस्त से कहा, मेरे अब्बू मेरे साथ खड़े हैं, तुम जाओ और रिज़ल्ट देख कर आओ। अगर मैं एक पेपर में फ़ेल हुआ तो कहना एक मुसलमान भाई सलाम कहता है, अगर दो में फ़ेल हुआ तो कहना दो मुसलमान भाई सलाम कहते हैं। दोस्त गया और थोड़ी देर बाद वापस आकर बोला, पूरी उम्मत मुस्लिमा तुम्हें सलाम कहती है। डॉक्टर, क्या मसला है आपका? मरीज़, पतले मोशन। डॉक्टर, कितने पतले? मरीज़, बहुत पतले। डॉक्टर, फिर भी कितने पतले? मरीज़ चिढ़ के बोला, इतने कि आप इससे गोल गप्पे खा सकते हैं। डॉक्टर, लख दी लानत है कमीने। बीवी शॉपिंग करके घर आई तो शौहर ने दरवाज़ा खोला। बीवी, ये डब्बा उठा लो। शौहर, इसमें ज़रूर मेरे खाने की कोई चीज़ होगी। बीवी, हाँ हाँ मेरे जूते हैं।
Please subscribe our channel.